हेलो दोस्तों, फार्मिंग लाइन चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे cross breeding के बारे में कि दोस्तों cross breeding क्या होती है और हम कैसे cross breeding करके एक बढ़िया नस्ल की गाय जो है तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये जानकारी जो है मेरे किसान भाइयों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है जो डेयरी फार्म का काम कर रहे हैं। तो दोस्तों, इस जानकारी को समझने के लिए शुरू से लेकर एंड तक मेरी इस वीडियो को ज़रूर देखिए। तो दोस्तों, हम शुरू करते हैं कि हम कैसे एक देसी नस्ल की गाय से एक विदेशी नस्ल की cross गाय तैयार कर लें। तो दोस्तों, उसके लिए हमें क्या करना होता है, सबसे पहले जो हमारी देसी गाय होती है जिसका दूध मान लीजिए सिर्फ 400 लीटर है, उस देसी गाय को cross करवाना होता है सबसे पहले जर्सी सांड से। तो जिसकी माँ का दूध तकरीबन 4000 लीटर हो, ये मैंने एक जानकारी मात्र ही आपको बता रहा हूँ, दूध ज़्यादा भी हो सकता है। तो जब हम ऐसे cross कराएंगे तो हमारे पास जो cross बछड़ी आएगी वो 50% हो जाएगी और दूध बढ़कर उसका 2200 लीटर आ जाएगा। तो दोस्तों, पहले ही cross में दूध 2200 लीटर हो गया और उसके आगे हम जो हमारे पास जर्सी cross आएगी उसका 2200 लीटर दूध है, तो उसे हम रेड डेन सांड से cross करवाएंगे। तो जिसका दूध भी मान लीजिए 4000 लीटर और हमारे पास जो cross रेड डेन बछड़ी आएगी पचहत्तर परसेंट हो जाएगी उसकी नस्ल। तो दोस्तों, उसका दूध बढ़कर हो जाएगा इकतीस सौ लीटर। दोस्तों, साथ साथ दूध भी बढ़ता जाएगा और नस्ल में भी सुधार आता जाएगा। तो उसके बाद हमने जो रेड डेन बछड़ी आएगी हमारे पास cross, उसे हमने cross करवाना है, मेट करवाना है एच एफ सांड से। तो एच एफ सांड का भी दूध मान लीजिए चार हज़ार लीटर ही है। तो दोस्तों, उसके बाद जो हमारे पास cross एच एफ बछड़ी आएगी वो हो जाएगी सतासी पॉइंट फाइव परसेंट। और नस्ल में देखिए दोस्तों कहाँ से कहाँ तक सुधार आ गया और दूध पैंतीस सौ पचास लीटर हो गया। दूध भी बढ़ रहा है और नस्ल में भी सुधार आ रहा है। उसके बाद हम जब दोबारा फिर इस cross एच एफ बछड़ी को मेट करवाएंगे ब्राउन स्विस सांड से, तो उसका दूध जो मान लीजिए चार हज़ार लीटर और इसका पैंतीस सौ पचास लीटर और दूध बढ़कर हो जाएगा सैंतीस सौ पचहत्तर लीटर। और जो बछड़ी होगी उसकी नस्ल में जो सुधार आएगा वो तिरानवे पॉइंट तीन बटा चार परसेंट हो जाएगा। तो दोस्तों, ऐसे करते करते हमारे पास एक बहुत ही बढ़िया नस्ल की जो ब्राउन स्विस cross और जिसमें सभी नस्लों के जीन्स होंगे वो गाय मिल जाएगी हमें। और इसका दूध भी बहुत बढ़िया होगा और फैट भी बहुत ज़्यादा होगी और इसे ना तो कोई बीमारी लगेगी और एक बहुत ही बढ़िया तंदुरुस्त गाय हमें मिल जाएगी। तो दोस्तों, इसके लिए हमें पीरियड थोड़ा लंबा करना पड़ता है क्योंकि सात आठ साल लग जाते हैं अगर हम देशी नस्ल से विदेशी नस्ल को तैयार करें। तो इसके लिए हमें क्या करना होता है कि अगर हम हमारे पास जर्सी गाय है उसे हम शुरू कर दें तो हमें हमारे एक दो साल कम हो जाते हैं। तो दोस्तों, इसलिए इस जानकारी को ध्यान से समझ लीजिए और देसी नस्ल से एक विदेशी नस्ल की जो गाय तैयार करनी है वो बहुत ही बढ़िया काम है ये। इससे हमें दूध भी बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलेगा और हमारी गाय बीमार भी नहीं होगी। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी? अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए दोस्तों। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।